नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं आरती आप सबका arti education world में स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम आपकी कक्षा आठ की विषय हिंदी की कार्यपत्रक नंबर 25 पढ़ेंगे, जिसकी तिथि है 22 December 2020। प्यारे बच्चों, हम पढ़ेंगे, आगे कंटिन्यू करेंगे अकबरी लोटा, जो आपकी पाठ्य पुस्तक का एक पाठ है। लेकिन उससे पहले आप यहाँ पे अपना नाम लिख लेना, विद्यार्थी के नाम में, कक्षा अध्यापक के नाम में, अपने क्लास टीचर का नाम लिख लेना। और जिन बच्चों को बोला है कि अपने सब्जेक्ट टीचर का नाम लिखा करो, तो वो लिखेंगे अपने हिंदी वाले टीचर का नाम। ठीक है, चलिए बच्चों, आपको याद होगा अकबरी लोटा जब हम पढ़ रहे थे तो लाला झाऊलाल की पत्नी ने कुछ पैसे मांगे थे और पैसे का अरेंजमेंट करने में लाला झाऊलाल मतलब उन उन्हें अरेंजमेंट हो नहीं रहा था, तो वो इधर उधर छत पे घूम रहे थे। उन्हें प्यास लगी तो उन्होंने नौकर से पानी मांगा, पर नौकर नहीं था तो उनकी पत्नी पानी लेके आई। आप देखते हैं क्या हुआ। वह पानी तो जरूर लाई, पर गिलास लाना भूल गई। कि वो पानी तो ले आई उस उनकी पत्नी, लेकिन गिलास लेकर नहीं आई। केवल लोटे में पानी लिए वे प्रकट हुई। लोटा भर के ले आई, लेकिन पीना गिलास भी तो चाहिए लोटे के साथ पानी पीने के लिए। फिर लोटा भी संयोग से वह जो अपनी बेढंगी सूरत के कारण लाला झाऊलाल को सदा नापसंद था, और लोटा भी वो वाला था जो झाऊलाल बिल्कुल पसंद नहीं करते थे, उसकी खराब सी सूरत थी। था तो नया, साल दो साल का ही बना, पर कुछ ऐसी गठन उस लोटे की थी कि उसका बाप डमरू माँ चिलम रही हो। मतलब इस तरीके की वो उसकी शेप की बात बता रहा है, उसका आकार ऐसा था, ऐसी उसकी गढ़ावट थी कि जैसे डमरू भी नहीं लगता था और चिलम भी नहीं लगती थी, इस तरीके का उसका जो बनावट थी। देखिए ये लोटे का यहाँ पे चित्र दिया हुआ है। लाला ने लोटा ले लिया, बोले कुछ नहीं, अपनी पत्नी को अदब मानते थे। अब वो उन्हें उन्हें पसंद नहीं है वो लोटा, फिर भी, और गिलास नहीं है साथ में पीने को, फिर भी उन्होंने लोटा ले लिया। मानना ही चाहिए, वो अपनी पत्नी को क्या मानते थे, अदब मानते थे। अदब होता है लिहाज करते थे उनका कि हाँ वो दे रही हैं तो ठीक है। इसी को सभ्यता कहती है। अगर हम किसी को अदब करते हैं तो यही सभ्यता होती है। जो पति अपनी पत्नी का ना हुआ वह पति कैसा, मतलब जो अपनी पत्नी की बात ना माने उसकी, तो वो पति गाएगा। फिर उन्होंने यह भी सोचा कि लोटे में पानी दे तब भी गनीमत है। अभी अगर चूं कर देता हूँ तो बाल्टी में भोजन मिलेगा। वो कह रहा है कि चलो लोटे में पानी दे रही है, सही है, लोटे में ही पी लूँगा, लेकिन अगर मैंने अब कुछ बोला, चूं चा करी, कुछ बोल दिया तो बाल्टी में देगी खाना मुझे, तब क्या करना बाकी रह जाएगा, फिर क्या बचेगा। इसलिए बढ़िया जो भी जो भी दिए दे रही है उसी से उसी में पी लो, लोटे में दे रही है लोटे में पी लो, ये सोचा लाला झाऊलाल ने। लाला अपना गुस्सा पीकर पानी पीने लगे। अब उन्हें गुस्सा तो आ रहा था, लेकिन वो फिर भी क्या कर रहे थे, पानी पी रहे थे। उस समय वे छत की मुंडेर के पास ही खड़े थे। जिन बुजुर्ग ने पानी पीने के संबंध में यह नियम बनाए थे कि खड़े खड़े पानी न पियो, है ना, बड़े बुजुर्गों ने क्या नियम बना रखे हैं कि खड़े खड़े पानी मत पियो, सोते समय पानी मत पियो, दौड़ने के बाद पानी न पियो। उन्हें पता नहीं कभी यह भी नियम बनाया या नहीं कि छत की मुंडेर के पास खड़े होकर पानी न पियो। जान पड़ता है कि इस महत्वपूर्ण विषय पर उन लोगों ने कुछ कहा ही नहीं। वो ये बोल रहे हैं, वो मतलब एक कमेंट सा कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि इतने हम कहते हैं ना कि भाई खड़े खड़े पानी मत पियो, बैठ के पी लो, है ना, एकदम से पानी मत पियो, बहुत सारी दौड़ने के बाद हमें पानी नहीं पीना चाहिए, शरीर गर्म हो रहा है। तो वो कह रहे हैं उन्होंने मुंडेर के बारे में तो बताया नहीं कि पानी पियो या नहीं पियो, क्या करना चाहिए। लाला झाऊलाल टोंड कर रहे हैं। अब लाला झाऊलाल मुश्किल से दो घूंट ही पी पाए थे पानी कि ना जाने उनके हाथ हिल उठा और लोटा छूट गया। पानी पी रहे थे, हाथ हिल गया और लोटा गिर गया। लोटे ने दाएं देखा ना बाएं, नीचे गली की ओर चल पड़ा। अब ऊपर से जब छत पे खड़े हैं, मुंडेर पे खड़े हैं, तो वो कहाँ पे जा रहा है, गली की तरफ कर रहा है। अपने वेग में उल्का को लजाता हुआ वे आंखों से ओझल हो गया। देखो ये हंसी के लिए दिया हुआ है कि उसकी चाल जो थी इतनी तेज थी कि उल्का भी उससे पीछे रह जाए। ये कमेंट मार रहे मार रहे हैं इसके ऊपर, ये मतलब हंसी मजाक कर रहे हैं, व्यंग है ये कि उनकी जो तेज है उस लोटे की, वो लोटा जो है इतनी तेज चल रहा था, उल्का भी उससे पीछे ही चलेगा और वो आंखों से ओझल हो गया, अब दिखाई नहीं दे रहा कहाँ गया। किसी जमाने में न्यूटन नाम के किसी खुराफाती ने पृथ्वी की आकर्षण शक्ति नाम की एक चीज ईजाद की थी। तो आप सब जानते हैं न्यूटन के बारे में, न्यूटन तो एक महान वैज्ञानिक थे। उन्होंने पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण के बारे में बताया था कि पृथ्वी में एक आकर्षण शक्ति होती है। तो वो वही बोल रहे हैं कि खुराफाती मतलब एक शरारती इंसान ने ईजाद की थी, खोज की थी कि उन्होंने पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण नियम के बारे में बताया था न्यूटन ने। कहना न होगा कि यह सारी शक्ति इस समय लोटे के पक्ष में थी। अब वो बोल रहे हैं कि ये पता चल रहा है कि जो लोटा है इतनी तेज से गया तो इतनी शक्ति लगाकर खींच लिया कि फटाफट वो आंखों से ओझल हो गया, दिखाई नहीं दे रहा। तो ये तो पढ़ लिया हमने इस वर्कशीट का कंटेंट। अब पढ़ लेते हैं, कर लेते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स। बच्चों केवल चार क्वेश्चन दिए हुए हैं छोटे छोटे से, और हमें इनके आंसर करने हैं और बस हो जाएगी हमारी वर्कशीट। तो पहला क्वेश्चन है, प्रश्न ए, एक है, लाला झाऊलाल ने लोटा पसंद ना होते हुए पत्नी से क्यों ले लिया? तो इसका उत्तर आप देंगे, लाला झाऊलाल ने बेढंगा लोटा बिल्कुल पसंद ना था, फिर भी उन्होंने चुपचाप लोटा ले लिया क्योंकि वे अपनी पत्नी को अदब मानते थे। दूसरा, वे पत्नी के तेज तर्रार स्वभाव से भी अवगत थे। उन्होंने सोचा कि अभी तो लोटे में पानी मिला है, यदि चूं कर दूं तो कहीं बाल्टी में भोजन ना करना पड़े। तो ये हो गया पहले क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। अब दूसरा प्रश्न देखो, आपकी वर्कशीट में क्या पूछा गया है। आपके विचार से बुजुर्गों ने पानी पीने के संबंध में क्या-क्या नियम बनाए हैं? तो इसका उत्तर आप इस तरीके से लिखोगे, जिन बुजुर्गों ने पानी पीने के संबंध में नियम बनाए हैं, खड़े खड़े पानी न पियो, सोते समय पानी न पियो, दौड़ने के बाद पानी न पियो, ठीक है, ये नियम बनाए हैं। बस इतना ही, इतना ही लिख लो, है, इतना ही बहुत है। उन्होंने पूछा कि क्या नियम बनाए हैं, ये थोड़ी पूछा क्या नहीं बनाए। तो बस आप बच्चों इसको इतना आंसर लिखो, ये आपके लिए ठीक है। हम्म, बस आप दो लाइन लिख लीजिए, ये बहुत है यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से और यहाँ तक लिख लो, हो गया। अब आ जाते हैं प्रश्न नंबर तीन की तरफ। प्रश्न नंबर तीन है बच्चों आपका, आप न्यूटन के नियमों के विषय में क्या जानते हैं, लिखिए। तो न्यूटन तो एक महान वैज्ञानिक है, सभी जानते हैं, तो हमने भी लिख दिया न्यूटन का पहला नियम, न्यूटन के गति के नियम के बारे में। न्यूटन का पहला नियम है, जिसे जड़त्व के नियम से भी कहा जाता है, उसके अनुसार एक वस्तु जो स्थिर अवस्था में है वह स्थिर ही बनी रहेगी और एक वस्तु जो समान गति की अवस्था में है वह समान गति के साथ उसी दिशा में गति करती रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल कार्य नहीं करता। तो ये हमने लिख दिया। कोई भी न्यूटन के तीन गति के नियम दिए हैं, आप कोई भी नियम इसमें लिख सकते हैं, जो भी आपके उसके बारे में नॉलेज है आप वो लिख सकते हैं। आप ये भी लिख सकते हैं पृथ्वी में गुरुत्वाकर्षण बल होता है, कुछ भी आप लिख सकते हैं। तो ये हमने इसका उत्तर लिखा है। अब आ जाते हैं प्रश्न नंबर चार की तरफ। प्रश्न नंबर चार एक एक्टिविटी है और इसमें आपकी रसोई में कुछ ऐसे बर्तन हैं, ये पूछ रहे हैं क्या आपकी रसोई में कुछ ऐसे बर्तन हैं जो आपको नापसंद हो। बर्तनों के नाम के साथ आपको नापसंद होने का कारण भी लिखना है, बर्तनों का नाम भी बताना है, वो क्या चीज़ है और आपको पसंद क्यों नहीं है वो भी लिखना है। तो हमने लिखा, हाँ मेरी रसोई में ऐसे दो तीन बर्तन हैं जो मुझको पसंद नहीं। एक पुरानी चम्मच है जिसका आकार मुझे अच्छा नहीं लगता, क्योंकि पता क्या है उस चम्मच में कुछ आता ही नहीं है, एकदम फिसल जाता है सब कुछ, तो वो मुझे बिल्कुल पसंद है और थोड़ी पुरानी भी लगती है। एक कटोरी भी है जिसमें मैं कभी खाना नहीं खाती क्योंकि उसमें जलने का निशान पड़ा हुआ है। तो ये है नापसंद आने का कारण। ये हो गई आपकी गतिविधि। तो बच्चों ये आज की आपकी हिंदी की वर्कशीट नंबर 25 ख़त्म होती है। तो आपको लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना है, नोटिफिकेशन बेल के साथ सब्सक्राइब करा करो और अपने सारे दोस्तों को शेयर करा करो मेरे प्यारे बच्चों। Thank you students.